नमस्कार छात्र एवं श्रोतागण, आप सुन रहे हैं Radio Khanchi 90.4 FM, हम सबका रेडियो। मैं Sanjay Kumar Bhokta, assistant professor, department of psychology, B N Jalan college, Sisai, Ranchi university, Ranchi. आज का हमारा टॉपिक है स्ट्रेस एंड मैनेजमेंट। यह टॉपिक ग्रेजुएशन के सेमेस्टर सिक्स के सिलेबस में शामिल है, जिसमें स्ट्रेस के बारे में जानना और स्ट्रेस के मैनेजमेंट के बारे में जानना दो यूनिट में शामिल है। अतः स्ट्रेस के बारे में सबसे पहले हम जानेंगे कि स्ट्रेस है क्या, तनाव है क्या। जैसा कि हम जानते हैं कि तनाव आधुनिक समाज की एक बहुत बड़ी समस्या है। करीब पचहत्तर प्रतिशत रोगों का कारण तनाव ही होता है। मनोवैज्ञानिकों ने तनाव को परिभाषित करने में विभिन्न दृष्टिकोणों को अपनाया है, जो निम्नांकित है। जैसे यदि हम उद्दीपक के तौर पर तनाव को परिभाषित करें तो कोई भी घटना या परिस्थिति जो व्यक्ति को असाधारण अनुक्रिया करने के लिए बाध्य करता है तो वह तनाव कहलाएगा। और जो परिस्थिति व्यक्ति को असाधारण अनुक्रिया करने के लिए बात करता है उसे स्ट्रेसर भी कहते हैं। यदि हम तनाव को एक रिस्पॉन्स के रूप में परिभाषित करें तो क्या होगा? कठिन परिस्थिति में व्यक्ति द्वारा किए गए मनोवैज्ञानिक एवं शारीरिक क्रियाएं व्यक्ति में तनाव उत्पन्न करता है। मनोवैज्ञानिक अनुक्रिया क्या क्या होती है? जैसे चिंता, क्रोध, आक्रामकता इत्यादि। दैहिक अनुक्रिया क्या होती है? जैसे पेट में गड़बड़ी, नींद न आना, रक्तचाप में वृद्धि आदि। इन सब वजहों से व्यक्ति में तनाव उत्पन्न होता है। इसी संदर्भ में हंस सेली ने तनाव को परिभाषित करने करते हुए कहा कि तनाव से तात्पर्य शरीर द्वारा आवश्यकता अनुसार किए गए अविशिष्ट अनुक्रिया से होता है। Stress refers to non specific response of the body to any demand made upon it. यदि एक और संदर्भ में हम तनाव को परिभाषित करें जो ट्रांजैक्शनल अप्रोच या इंटरैक्शनल मॉडल्स के अंतर्गत आता है, इस उपागम के अंतर्गत तनाव क्या है? तनाव स्टिमुलस के रूप में और रिस्पॉन्स के रूप में जो बताया गया है वो दोनों का मिश्रण है, इंटरैक्शनल मॉडल और या ट्रांजैक्शनल मॉडल। इसके अनुसार तनाव व्यक्ति तथा वातावरण के बीच एक खास संबंध को प्रतिबिंबित करता है। इसी संदर्भ में मॉर्गन, किंग, विज, स्कॉपलर 1986 में तनाव को परिभाषित करते हुए कहा, हम लोग तनाव को एक आंतरिक अवस्था के रूप में परिभाषित करते हैं जो शरीर के दैहिक मांगों या वैसे पर्यावरणीय एवं सामाजिक परिस्थितियों जिसे सचमुच में हानिकारक, अनियंत्रण योग्य तथा निपट के मौजूद साधनों को चुनौती देने वाले के रूप में मूल्यांकित किया जाता है से उत्पन्न होता है। 2005 में बैरन ने तनाव को परिभाषित करते हुए क्या कहा? तनाव एक ऐसी बहुआयामी प्रक्रिया है जो हम लोगों में वैसी घटनाओं के प्रति अनुक्रिया के रूप में उत्पन्न होती है जो हमारे दैहिक एवं मनोवैज्ञानिक कारकों को विघटित करता है या विघटित करने की धमकी देता है। तो इन परिभाषाओं के विश्लेषण से हम समझ सकते हैं कि तनाव क्या है। सामान्यतः यह समझा जाता है कि तनाव जीवन के नेगेटिव इवेंट से होता है, लेकिन सच्चाई यह है कि इसमें नेगेटिव और पॉजिटिव इवेंट्स दोनों होते हैं। एक मशहूर कैनेडियन फिजियोलॉजिस्ट हैंस सेली ने पॉजिटिव स्ट्रेस तथा नेगेटिव स्ट्रेस के बारे में बताया और पॉजिटिव स्ट्रेस को उन्होंने you stress तथा नका तथा नेगेटिव स्ट्रेस को डिस्ट्रेस की संज्ञा दी। तनाव के बारे में यदि और कुछ विशेषता के बारे में यदि हम बात करें तो तनाव में जो घटनाएँ, परिस्थितियाँ आदि होती है वे व्यक्ति के नियंत्रण के बाहर होती है। यदि किसी विशेष कारण से परिस्थिति व्यक्ति के नियंत्रण में हो जाती है तो तनाव कम हो जाता है। निष्कर्षतः यह कहा जा सकता है कि तनाव परिस्थिति या घटना का मूल्यांकन करने के बाद उसके प्रति की गई एक विशेष अनुक्रिया होती है जिसमें व्यक्ति अपने मानसिक एवं दैहिक कार्य को विघटित करता है। अब हम आगे आते हैं तनाव कम करने के उपाय तथा तनाव प्रबंधन क्या-क्या हो सकता है। Stress strategies for coping stress and management of stress के तहत हम जिक्र करेंगे कि तनाव को कैसे दूर किया जा सकता है और तनाव को कैसे हम मैनेज कर सकते हैं। तनाव को कम करने से संबंध व्यवहार को कॉपिंग बिहेवियर कहा जाता है।
इसके निम्नांकित विशेषताएं होती हैं। कोपिंग बिहेवियर व्यक्ति तथा वातावरण के मांगों के बीच किया गया एक समय की क्रिया व्यवहार नहीं होता है, बल्कि एक विशेष समय तक लगातार चलने वाला अंतःक्रिया है। अतः कोपिंग बिहेवियर एक तरह का प्रोसेस है, एक स्ट्रैटेजीज है। कोपिंग बिहेवियर में स्ट्रेसफुल स्टिमुलस या एनवायरनमेंट के प्रति कई तरह की क्रियाएं एवं प्रतिक्रियाएं की जाती हैं। अभी हम लोग छात्रों बात कर रहे हैं कॉपिंग स्ट्रेटजीज ऑफ स्ट्रेस का। इसी संदर्भ में कॉपिंग स्ट्रेटजीज के बारे में हम लोग उसके क्या विशेषताएं होते हैं कि चर्चा कर रहे हैं। नेक्स्ट क्या है आगे, कोपिंग बिहेवियर इफोर्टफुल होता है, प्रयासयुक्त होता है, यह अपने आप नहीं होता है। अभी यदि आप कोई भी स्ट्रेसफुल सिचुएशन में आप कोपिंग बिहेवियर करेंगे तो जब तक आप इफोर्ट अपना नहीं लगाएंगे, एफर्ट नहीं लगाएंगे, तब तक आप कोपिंग बिहेवियर किसी भी स्ट्रेसफुल सिचुएशन के प्रति नहीं कर सकते हैं। उसी तरह यदि और इसकी विशेषता की चर्चा करें कोपिंग बिहेवियर की, कोपिंग बिहेवियर एक सीखा गया व्यवहार होता है। इसी संदर्भ में लेजारस एंड फॉकमैन ने उन्नीस सौ चौरासी में कोपिंग स्ट्रेटजीज को निम्नांकित दो भागों में बांटा है। पहला क्या है? प्रॉब्लम फोकस्ड कोपिंग स्ट्रेटजीज, समस्या केंद्रित समायोजी उपाय। इसमें व्यक्ति तनावपूर्ण परिस्थिति या समस्या का मूल्यांकन करता है, जिसमें वह उसे परिवर्तन कर सकने में या उससे दूर रहने में का दूर रहने का प्रयास करता है। इस तरह के उपाय में क्या-क्या आते हैं, जैसे कॉन्फ्रंटेशनल कॉपिंग यानी आमने सामने का समायोजी व्यवहार। इसमें क्या होता है, इसमें व्यक्ति समस्या के सामने रहकर उसका मुकाबला करता है तथा उससे निपटने की कोशिश करता है। इसमें इससे व्यक्ति में भविष्य के तनावपूर्ण परिस्थिति के साथ सांवेगिक ढंग से निपटने की क्षमता विकसित होती है। Next problem focused coping strategies क्या है? Social support. यहाँ सोशल सपोर्ट से तात्पर्य क्या है कि वह विशेष सूचना जिसमें व्यक्ति को अन्य व्यक्तियों द्वारा पसंद किया जाता है, सम्मान दिया जाता है, महत्व दिया जाता है इत्यादि। सामाजिक समर्थन के इस एहसास से व्यक्ति अपने आप का, अपने आप को वैल्यूएबल समझता है, मूल्यवान समझता है और वह तनावपूर्ण परिस्थिति से अच्छे ढंग से निपटने की कोशिश करने लगता है और स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं भी कम हो जाती हैं। प्रॉब्लम फोकस्ड कॉपिंग स्ट्रेटजीज के अंतर्गत नेक्स्ट उपाय क्या है? योजनाबद्ध समस्या समाधान, यानी प्लानफुल प्रॉब्लम सॉल्विंग। इसमें व्यक्ति योजना बनाता है और उसी के अनुरूप व्यवहार करके समस्या का समाधान करता है। जैसे कोई बेरोजगार युवक है, यानी कि बेरोजगारी उसका एक तनाव का कारण है, तो वह क्या करेगा कि अपना बायोडाटा विभिन्न समाज पत, समाचार पत्रों में, न्यूज़ चैनलों में देगा, जिससे क्या होगा कि वह इस प्रक्रिया से अपने आप को तनाव कम करने की कोशिश करेगा। उसी तरीके से जैसे हमने पहला मेथड पढ़ा लेजारस फॉकमैन का कि प्रॉब्लम फोकस्ड कॉपिंग स्ट्रेटजीज, उसी तरह से दूसरा क्या होता है, उन्होंने क्या जिक्र किया है, संवेग केंद्रित समायोजी उपाय, means emotion focused coping strategies. इसमें व्यक्ति समस्या से उत्पन्न सांवेगिक अनुक्रिया पर ध्यान केंद्रित करता है। इसमें समस्या स्वरूप में परिवर्तन नहीं बल्कि समस्या से उत्पन्न चिंता को कम करने का उपाय करता है। इसका उपयोग व्यक्ति वहां करता है जहां समस्या इतनी गंभीर होती है कि उसे बदला नहीं जा सकता है। इसके तहत निम्नांकित दो तरह के उपायों का वर्णन किया गया है। पहला क्या है? बिहेवियरल मेथड, व्यवहारात्मक उपाय। इसमें व्यक्ति कुछ खास खास व्यवहार करके व्यक्ति अपना तनाव दूर करने का प्रयास करता है, जैसे वह समस्या से ध्यान हटाकर किसी दूसरी चीज में ध्यान लगाकर या समय प्रबंधन कर तनाव को दूर करने की कोशिश करता है। दूसरा स्ट्रेटजीज क्या है? संज्ञानात्मक उपाय, कॉग्निटिव स्ट्रेटजी। इसमें व्यक्ति तनावपूर्ण परिस्थिति का पुनर्मूल्यांकन करता है, जिसे संज्ञानात्मक पुनर्संरचना कहा जाता है। परंतु कभी-कभी व्यक्ति इसमें वास्तविकता को विकृत कर देता है तथा अपने आप को एक तरह से वह धोखा दे रहा होता है। ऐसे संज्ञानात्मक उपायों को फ्रायड ने रक्षा प्रक्रम, डिफेंस मैकेनिज्म कहा है। इसी संदर्भ में कुछ डिफेंस मैकेनिज्म है। दमन, रिप्रेशन। इसमें व्यक्ति कैसे तनाव को दूर करता है? इसमें तनावपूर्ण उद्दीपक को चेतन से निकालकर अचेतन में चला जाने का वह कोशिश करता है। इसको मैं और सही तरीके से बताना चाहता हूँ कि इसमें तनावपूर्ण उद्दीपक चेतन से निकलकर अचेतन में चले जाते हैं। रिप्रेशन और सप्रेशन दोनों अलग अलग चीज़ है। रिप्रेशन में क्या होता है कि जो स्ट्रेसफुल इवेंट होते हैं वह ऑटोमेटिक अनकॉन्शियस में चले जाते हैं, जबकि सप्रेशन में क्या होता है कि व्यक्ति जानबूझकर स्ट्रेसफुल स्टिमुलस या इवेंट्स को वह अचेतन में डालने का कोशिश करता है और जिससे कि वह अपने तनाव को कम करने की कोशिश करता है। इसी संदर्भ में नेक्स्ट डिफेंस मैकेनिज्म क्या है? रिएक्शन फॉर्मेशन, प्रतिक्रिया निर्माण। इसमें तनाव उत्पन्न करने वाले इच्छा या विचार के ठीक विपरीत इच्छा विकसित करके तनाव को कम किया जाता है। जैसे भ्रष्टाचार से चिंतित नेता द्वारा भ्रष्टाचार के खिलाफ में भाषण देकर अपने मानसिक उलझन को कम करना। नेक्स्ट डिफेंस मैकेनिज्म एक है यौक्तिकीकरण, रेशनलाइजेशन। इसमें अयुक्ति संगत व्यवहारों को एक युक्ति संगत एवं तर्क संगत व्यवहार के रूप में परिणत कर अपने आप को व्यक्ति संतुष्ट करता है और मानसिक तनाव दूर करने की कोशिश करता है। उसी तरह से नेक्स्ट डिफेंस मैकेनिज्म प्रोजेक्शन यानी प्रक्षेपण। इसमें तनाव दूर करने के लिए व्यक्ति अपनी गलतियों अथवा असफलताओं का आरोपण दूसरे पर, दूसरे व्यक्ति पर करता है तथा इससे वह अपने आप को दोष मुक्त समझता है और अपने तनाव को कम करने की कोशिश करता है। नेक्स्ट विस्थापन, डिस्प्लेसमेंट डिफेंस मैकेनिज्म। इसमें कष्टकर मोटिव्स एवं कॉन्फ्लिक्ट से उत्पन्न तनाव को मौलिक वस्तु जो ऐसे कष्टकर अभिप्रेरकों, मोटिव्स एवं कॉन्फ्लिक्ट की उत्पत्ति करता है से असंबद्ध वस्तुओं या परिस्थितियों के प्रति स्थानांतरित करके कम करता है। जैसे माता-पिता द्वारा डांट पड़ने पर यदि कोई बालक अपने छोटे भाई को पीट कर अपना तनाव दूर करता है तो यह डिस्प्लेसमेंट डिफेंस मैकेनिज्म का उदाहरण होगा। इन रक्षा प्रक्रमों, इन डिफेंस मैकेनिज्म के अलावा डिनाइल, बौद्धिकीकरण इत्यादि भी महत्वपूर्ण है। इसी संदर्भ में कोपिंग बिहेवियर के ही संदर्भ में कुछ सामयिक पहलू होते हैं जिसमें व्यक्ति तनाव के साथ समायोजन तनाव उत्पन्न होने के बाद भी कर सकता है।
बीह एवं मैग्राथ ने उन्नीस सौ छियानवे में ऐसी विभिन्न परिस्थितियों का वर्णन किया जो विशेष सामयिक संदर्भ उत्पन्न करते हैं जिसमें व्यक्ति समायोजी व्यवहार करता है। इसमें निम्नांकित है प्रिवेंटिव कोपिंग। इसमें व्यक्ति समा, समायोजी व्यवहार कोपिंग बिहेवियर तनाव उत्पन्न करने वाली घटना से बहुत पहले ही प्रारंभ करता है। जैसे धूम्रपान करने वाला व्यक्ति यदि फेफड़े का कैंसर जानकर वह धूम्रपान करना छोड़ देता है तो इसे प्रिवेंटिव कोपिंग कहा जाता है। नेक्स्ट कोपिंग बिहेवियर क्या है? प्रत्याशी समायोजी, एंटीसिपेटरी कोपिंग। इसमें तनाव उत्पन्न करने वाला घटना अब तुरंत होने वाला है, यह जानकर समायोजी व्यवहार करना एंटीसिपेटरी कोपिंग कहलाता है। जैसे यदि तुरंत सर्जिकल ऑपरेशन होने के अनुमान के फलस्वरूप व्यक्ति यदि ट्रांक्विलाइजर लेता है तो इस तरह के समायोजी व्यवहार को प्रत्याशी समायोजी व्यवहार कहेंगे। नेक्स्ट प्रत्य समायोजी व्यवहार क्या? डायनेमिक कोपिंग। जब तनावपूर्ण परिस्थिति से गुजर रहा व्यक्ति होता है तो अपने ध्यान उस परिस्थिति से हटाकर समायो हटाकर समायोजी व्यवहार करता है। जैसे जब कोई क्रॉनिक पेन होता है और उसको कम करने के ख्याल से व्यक्ति अपना ध्यान उससे हटाकर किसी अन्य वस्तु पर करता है तो यह डायनेमिक कोपिंग का उदाहरण है। उसी तरीके से एक और कोपिंग बिहेवियर क्या है? रिएक्टिंग कोपिंग। इसमें क्या है कि तनाव उत्पन्न करने वाली घटना घटने के बाद व्यक्ति समायोजी व्यवहार करता है। जैसे कि किसी व्यक्ति का यदि एक्सीडेंट में पैर काट दिए जाने पर जब व्यक्ति अपने जीवन शैली में परिवर्तन लाकर उसमें समायोजन करता है तो वह रिएक्टिंग कोपिंग का एक उदाहरण है। तो छात्रों, ये हम जिक्र कर रहे थे कोपिंग स्ट्रेटजीज ऑफ स्ट्रेस के अंतर्गत कुछ कुछ व्याख्यानों की हम चर्चा किए जिसमें, जिसको इसे समझने में हमें आसानी हुई। अब हम मैनेजमेंट ऑफ स्ट्रेस के तहत कुछ चर्चा करेंगे। मैनेजमेंट ऑफ स्ट्रेस के तहत चर्चा करने से पहले हम तनाव प्रबंधन क्या है ये जानने की कोशिश करते हैं कि तनाव प्रबंधन से तात्पर्य एक ऐसी कार्यक्रम से होता है जिसमें लोगों को तनाव के स्रोतों से अवगत कराते हुए उनसे निपटने के आधुनिक एवं वैज्ञानिक तरीकों के बारे में शिक्षा दी जाती है। इसी संदर्भ में लाहर एंड वॉल फोक ने उन्नीस सौ तिरानवे में तनाव प्रबंधन को दो मुख्य भागों में बांटा है। पहला क्या है? व्यक्तिगत उपागम। इसमें व्यक्ति विशेष पर कार्य किया जाता है, जिसमें निम्नांकित प्रविधियों को रखा गया है। पहला, अराउजल रिडक्शन। इसमें मांसपेशियों के शिथिलीकरण का प्रशिक्षण दिया जाता है, जिससे वह धीरे धीरे वास्तविक जिंदगी के तनाव को कम करने में व्यक्ति सहायता प्राप्त करता है। इसी में दूसरा विधि क्या है? कॉग्निटिव रीस्ट्रक्चरिंग, यानी कि संज्ञानात्मक पुनर्संरचना। इसमें व्यक्ति के विश्वास तंत्रों में परिवर्तन लाकर जिंदगी के अनुभूतियों का एक उचित एवं सही व्याख्या कर संवेगों एवं अस्पष्ट व्यवहार में वांछित परिवर्तन कर तनाव को दूर करने की कोशिश की जाती है। यह बहुत ही महत्वपूर्ण विधि है जिसमें बेक, मैकनबाम, इलिस इत्यादि ने बहुत ही अच्छे तरीके से काम किया है। नेक्स्ट प्रविधि क्या है? बिहेवियरल स्किल ट्रेनिंग। इसमें व्यवहार से संबंधित कुछ कौशलों, कुछ स्किल्स को सिखलाया जाता है जिसका उपयोग कर व्यक्ति तनाव को कम करता है। नेक्स्ट विधि है बायोफीडबैक। इसमें तनाव के दैहिक पहलुओं को मॉनिटर एवं नियंत्रित कर तनाव को कम करने की कोशिश की जाती है। उसी तरीके से रिलैक्सेशन ट्रेनिंग। इसमें व्यक्ति जब रिलैक्सेशन की अवस्था में होता है तो व्यक्ति के शरीर में एक अराउजल को कम, इसमें व्यक्ति के अराउजल को कम किया जाता है, जिससे व्यक्ति तनाव के प्रति प्रतिक्रिया करने के प्रति कम उन्मुखता दिखलाता है। इसमें व्यक्ति अपने शरीर को निम्न उत्तेजना के सुखद अवस्था में ले जाना सीखता है तथा तनाव से सहचरित असामान्य तनाव की अवस्था को कम करना सीखता है। रिलैक्सेशन ट्रेनिंग के अंतर्गत प्रोग्रेसिव रिलैक्सेशन, कंट्रोलिंग ब्रीदिंग इत्यादि बहुत ही महत्वपूर्ण है। मैनेजमेंट ऑफ स्ट्रेस के ही तहत अभी हम इसके पढ़ रहे थे, व्यक्तिगत उपागम के तहत इतने प्रविधि की चर्चा की। दूसरा प्रविधि है पर्यावरणीय परिवर्तन उपागम, इन्वायरमेंटल चेंजेस अप्रोच। इसमें वातावरण को ही एक समस्या मानकर तथा उसमें परिवर्तन करके तनाव को कम करने का कौशल व्यक्ति को सिखलाया जाता है। तो छात्रों, यहाँ हमने जानने की कोशिश की कोशिश की कि स्ट्रेस क्या है, स्ट्रेस को दूर करने के लिए क्या क्या कॉपिंग स्ट्रेटेजीज स्ट्रेटजीज को हम लोग अपना सकते हैं, तनाव तथा इस स्ट्रेस को मैनेज कैसे कर सकते हैं। छात्रों, इसी संदर्भ में आप लोग किताब का भी अध्ययन कर सकते हैं, जिससे आपको बहुत ही लाभ पहुंचेगा। उम्मीद करते हैं कि आप सेमेस्टर सिक्स के बच्चों को हमारे इस व्याख्यान से बहुत ही लाभ पहुंचेगा। आप लोगों को बहुत बहुत शुभकामनाएं। धन्यवाद।